दोस्तों देखिए, राहुल गांधी ने न्यूज़पेपर की इस कटिंग को शेयर करके ट्वीट करते हुए मोदी सरकार पे निशाना साधते हुए कहा था कि जो मोदी सरकार है ये मंत्रालयों में और जो सरकारी डिपार्टमेंट है उसमें स्थायी कर्मचारियों की जो परमानेंट एम्प्लॉय हैं उनको निकालने की फिराक में है। साथ ही साथ आगे ये भी कहा था कि जो गवर्नमेंट है ये चाह रही है कि सारी जो चीज़ें हैं इनका प्राइवेटाइजेशन हो जाए, इनको निजीकरण कर दिया जाए इनका, और जो युवा हैं उनके सपनों के साथ खिलवाड़ कर रही है और साथ में साथ में कहा कि मित्रों को बढ़ावा दे रही है। ठीक है दोस्तों, ये राहुल गांधी ने निशाना साधा था मोदी सरकार पे। इसके बाद दोस्तों ट्विटर पे और काफ़ी जो सोशल नेटवर्किंग साइट्स हैं उन पे बाढ़ सी आ गई थी ऐसी स्टेटमेंट की। लोगों ने ऐसी स्टेटमेंट उठा उठा के उस पर चिपकाई थी कि मोदी सरकार ने जो है नई भर्तियों पे रोक लगा दी है, अब जो नई भर्तियां नहीं होंगी, युवाओं को रोजगार नहीं मिलेगा। तो इससे जो युवा हैं उन पे ये असर पड़ रहा था, वो कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकली वो ये सोच रहे थे कि जो एसएससी, यूपीएससी या रेलवे की तैयारी कर रहे हैं या ऐसे और किसी विभाग की तैयारी कर रहे हैं तो वो अब क्या करेंगे, मतलब अब अगर भर्ती पर रोक लग जाएगी, अगर वैकेंसियाँ होंगी ही नहीं तो वो लोग करेंगे क्या, इससे बेरोजगारी और बढ़ेगी। कहीं ना कहीं असंतोष की भावना लोगों में जाग रही थी। तो क्या है इसके पीछे का सच, क्या सच में ऐसा ही है, क्या गवर्नमेंट ने ऐसा ही कहा था? ये सब मुद्दा स्टार्ट हुआ था जो 4 तारीख को जो वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने एक ज्ञापन जारी किया था, उसके बाद ये सब इश्यू खड़ा हुआ था। तो मैं आपको बताता हूं कि क्या कहा था इस ज्ञापन में, क्या कहा गया था और उस बात को किस तरह इन लोगों ने दिखाया है सोशल नेटवर्किंग पे या फिर अदर साइट पे किस तरह दिखाया गया है, किस बात को उठा उठा के किस तरह से समझाया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए इसी का रियलिटी चेक करते हैं। तो आपको बताऊं दोस्तों, 4 सितंबर को वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने एक ज्ञापन दिया था और इस ज्ञापन में क्या कहा गया था, क्यों कहा गया था दोस्तों, इन्होंने कहा था कि जो इकोनॉमी है हमारी, जो अभी अर्थव्यवस्था है, इसको ध्यान में रख के जो मंत्रालय के और विभाग हैं उनके लिए या फिर जो गैर विकासशील काम है जिनमें कोई डेवलपमेंट नहीं है उन कामों को, उन पे जो खर्च होता है उन पे थोड़ी रोक लगाने की ज़रूरत है, उसको थोड़ा कम करने की ज़रूरत है ताकि जो सरकारी खर्चा है वो कम हो और जो राजकोष है उसमें पैसा बचे, क्योंकि अभी इकोनॉमी बहुत डाउन चल रही है, तो जो अननेसेसरी के खर्चे हैं उन पर रोक लगाई जा सके। तो इस वजह से इन्होंने कुछ डिसीजन लिए थे मंत्रालय को लेके और जो सरकारी विभाग है उनको लेके। इसमें कुछ खास थे, जैसे कि कहा गया था कि जो आपकी जो पोस्टर डायरी होती है वो ना छापी जाए, उस पर पैसा वेस्ट होता है वो ना किया जाए। और जो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट से जो विभाग हैं मंत्रालय के या अलग अलग विभाग हैं, उनमें जो एनुअल डे होता है इनका, जो इनका जब ये स्थापित की गई है उसका जो दिवस मनाते हैं उस दिवस पर काफ़ी खर्चा होता है, तो ऐसे ये दिवस वगैरह ना मनाए जाएँ, इस तरह के कुछ प्रावधान रखे गए थे। तो बवाल मचा था। इसके जो नेक्स्ट पेज पे आप देख रहे हैं अभी, इस पेज को लेकर बवाल मचा था। इसमें कहा गया था कि कोई भी नई जो भर्ती है, जो कोई भी नया पद है उसका सृजन ना हो। दोस्तों वाक्यों पे, इन शब्दों पे गौर कीजिएगा कि कोई भी जो नया पद है उसका सृजन ना हो किसी भी डिपार्टमेंट में, जब तक कि बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है। अगर जरूरी है तो भी व्यय विभाग की या फिर उस संबंधित मंत्रालय की परमिशन चाहिए होगी किसी भी नए पद के सृजन के लिए, किसी भी नई पोस्ट के कोई किसी भी नए ऑक्यूपेशन या नई पोस्ट या नई डेजिग्नेशन जो है उसको बनाने के लिए, उसके क्रिएशन के लिए व्यय विभाग से या फिर मंत्रालय से परमिशन ली जाए। तो ये थी वो बात। और साथ में ये भी कहा था कि 1 जुलाई 2020 के बाद अगर कोई इन्होंने नया कोई पद बना रखा है, कोई नई पोस्ट क्रिएट की गई है और उस पर अभी तक भर्ती नहीं हुई है तो उसे कैंसिल कर दिया जाए, उस पद को ना रखा जाए। साथ ही साथ ये भी कहा गया था कि जो सलाहकार हैं, जो परामर्शकर्ता हैं, उनकी छटनी की जाए। ठीक है दोस्तों, ये बात थी। अब इसी बात को इस तरह दिखाया गया था कि नई भर्तियां बंद कर दी गई हैं, अब कोई भर्ती नहीं होगी। जब ये सारा बवाल हुआ, जब ये सब ट्वीट आए, तो उसके अगले दिन ही इन्होंने वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने दोबारा इसकी ट्वीट करके इसकी सफाई देते हुए कहा, इसको बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, जो भी यूपीएससी या रेलवे या एसएससी जो भी भर्तियां होती हैं वो सब खुली हुई हैं, उस पर लोग अप्लाई कर सकते हैं जैसे कर रहे थे, भर्तियां चलेंगी। बट जो ये बताया गया था सेकंड पेज पे, ये बस इतना कहा गया था कि कोई नया पोस्ट, कोई नया पद वो क्रिएट नहीं किया जाएगा फिलहाल कुछ टाइम के लिए। तो ये इसमें कहा गया था कि इसी बात को इतने गलत तरीके से प्रेजेंट किया गया था, साइट पे इतने गलत तरीके से इसको फैलाया जा रहा था ताकि गवर्नमेंट बदनाम हो। ठीक है दोस्तों, अब ये फैसला जो लिया गया है ये ज़रूरी क्यों है? आपने दोस्तों पिछले दिनों सुना होगा कि चीन ने, जैसे कि महाशक्ति बोलता अपने आप को, चीन ने भी एक ऐसा मूवमेंट चला रखा है, क्लीन प्लेट पॉलिसी जिसे कहा गया है, क्लीन प्लेट। तो उसमें क्या गया कि अगर आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, आप 10 लोग जा रहे हैं, आप रेस्टोरेंट में 10 प्लेट खाने का ऑर्डर करेंगे तो आपको केवल 9 प्लेट देंगे, एक प्लेट वो लोग आपको खाली देंगे। तो आपको वो 10 लोगों को 9 लोगों का खाना खाना है, क्लीन प्लेट करना है, मतलब खाने की वेस्टेज नहीं होनी चाहिए। इसके साथ साथ और भी काफ़ी इन्होंने डिसीजन लिए हैं, जैसे कि यूट्यूब पे या फिर जो उनका वहाँ पे टिकटॉक, जो टिकटॉक है और भी जो काफ़ी सोशल मीडिया है, वहाँ पे क्या होता है दोस्तों, चाइना में एक ट्रेंड प्रचलित है, वहाँ पे क्या करते हैं लोग, ढेर सारा खाना लेते हैं और इसको टाइप ऑफ कंपटीशन करते हैं कि उतना सारा खाना खा के दिखाते हैं कि हम इतना खाना खा सकते हैं। तो उस पर भी रोक लगा दी है कि इससे वेस्ट होता है, खाना वेस्ट होता है। तो अब वो अगर कोई ऐसा चैनल पे अगर ऐसा पोस्ट करता है, ऐसी वीडियो बना के डालते हैं तो उस पर बैन लग गया, वहाँ पे वो ऐसी कोई वीडियो बना के पोस्ट नहीं कर सकते, उस पर कार्रवाई होगी। तो दोस्तों ये तो चाइना का स्टेप था। अब जो इंडिया ने स्टेप लिया है वो अपनी इकोनॉमी को रखते हुए, ध्यान में रखते हुए खर्चे कुछ कम करने के चक्कर में लिया है। और इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि नौकरियां नहीं रहेंगी, यूपीएससी या फिर रेलवे, इसमें किसी में नौकरी नहीं रहेगी। जो ऑलरेडी जो पोस्ट आज तक थी वो रहेंगी, पर कोई नई पोस्ट क्रिएट नहीं होगी, कोई नया नहीं बनाया जाएगा। इससे पहले दोस्तों हो सकता है कि मंत्रालयों में ऐसा होता हो कि कुछ काम देख के कोई नई पोस्ट क्रिएट कर दी जाती हो, पर अभी कुछ टाइम के लिए ऐसा नहीं होगा। बस इतनी ही सी एक खबर थी। तो दोस्तों जो खबर फैलाई जा रही थी सोशल मीडिया पे कि भर्तियां खत्म हो गई हैं, वो फॉल्स है, वो झूठी है। तो यही आज का रियलिटी चेक है कि भर्तियां होंगी, जो ऑलरेडी हो रही थी, जो है, जो लाइन में है, वो सब चलता रहेगा, बट नए पदों का सृजन नहीं होगा, नई पोस्ट क्रिएट नहीं होंगी। बाकी जो ऑलरेडी हो रही है वो चलती रहेंगी। यूपीएससी, रेलवे वगैरह की जो ऑलरेडी पोस्टें हैं वो बनती रहेंगी। जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा वो छोटा सा एग्जाम्पल देके और समझा देता हूँ दोस्तों। जैसे पुलिस डिपार्टमेंट का ले लीजिए, जैसे कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल, हवलदार या फिर सब इंस्पेक्टर, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर या इंस्पेक्टर, जो पोस्ट ऑलरेडी हैं इनकी भर्ती होती रहेगी, बट कोई नई पोस्ट नहीं क्रिएट होगी। ऐसा नहीं है कि इंस्पेक्टर या सब इंस्पेक्टर के बीच में कोई नई पोस्ट डाल दी जाए, ऐसे कोई नई पोस्ट नहीं बनेगी। ऑलरेडी जो पोस्टें हैं उन पर वैकेंसी चलती रहेगी। तो ये थी खबर। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट होता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कहें। और thank you very much. ऐसी वीडियो अगर आपको पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you very much. फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।